Hi hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं सुनीता और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel sunitadeep. So friends, आज की वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड है, यूट्यूब के वाले का भी रिक्वेस्टेड है और मेरे फ्रेंड सर्कल में भी बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो है। रिक्वेस्टेड वीडियो क्या है कि दीदी आप सिंदूर कैसे लगाती हैं, जो आपका सिंदूर हमेशा के लिए लगा रहता है और बहता भी नहीं है, क्योंकि समर आ गई है तो सबका सिंदूर बहता ही है और हम लिक्विड वाले लगाते हैं, वो भी लाल कलर का, क्योंकि बहता नहीं है। तो सो फ्रेंड्स, आज हम आपको ये बताते हैं कि सिंदूर कैसे लगाना चाहिए और क्यों लगाना चाहिए और क्यों ज़रूरी होती है हमें सुहाग की निशानियाँ। सो फ्रेंड्स सो फ्रेंड्स बालों को अच्छे से कॉम कर लेंगे नहाने के बाद। अभी हम हेयर वॉश करके आए हैं तो अभी ड्रायर से थोड़ा सा ही सुखाए हैं, ज़्यादा नहीं सुखाए। तो आपके अगर आपके पास दूसरा कंघी है तो आप उसको यूज करिए, मेरे पास ये वाला भी है तो हम इससे अच्छे से मांग निकालेंगे, क्योंकि ये है हमारी मांग निकलती नहीं है बीच की, क्योंकि ये है हमारे मांग के बीच में, इसलिए निकलती नहीं है। तो ये देखिए निकल गई है। मेरी शादी, मैं हूँ यूपी के पूर्वांचल से, मैं यूपी के पूर्वांचल से, तो मेरी शादी जो होती है हमारे वहाँ ये इस कलर की होती है, ऑरेंज कलर की, और इसको छः महीने या फिर सवा तीन महीने लगाना ही लगाना होता है। लेकिन तो मेरी शादी जहाँ हुई है वहाँ पे रेड कलर का सिंदूर लगाते हैं, तो मेरी शादी रेड कलर के ही सिंदूर से हुई है, तो इससे इससे हुई है। और ये ये हम रखे रहते हैं, अगर इसमें कम हो जाते हैं सिंदूर तो हम फिर इसमें सिंदूर डाल देते हैं। लेकिन सिंदूर दानी को फ्रेंड्स कभी भी खाली नहीं करना है आपको, जिससे आपकी शादी हुई है, जो भी सिंदूर दान से आपकी शादी हुई है वो आपको कभी नहीं खाली करना होता है। और हम लोगों में ये होता है कि हम लोगों में ये काली चूड़ियाँ पहननी होती हैं। और ये देखिए काली चूड़ी जो है ससुराल वाले की पक्ष की है और लाल चूड़ी जो है मायके वाले की पक्ष की है और हरी चूड़ी भी है मायके वाले की ही पक्ष की है। हम लोग के यहाँ हरी और लाल पहनते हैं। और यहाँ पे काली चूड़ी मेन होती है। फ्रेंड्स, काली चूड़ी क्यों मेन होती है? क्योंकि जब हमारी शादी होती है तो काली चूड़ी से ही होती है। जो भी आप चूड़ा चूड़ी पहनने रहो, लेकिन एक दर्जन ये काली चूड़ी आती है, उसको आपको पहनना रहता है। पहनने के बाद अगर आप वो काली चूड़ी जितने भी साल चलाओगे उतने साल आपके हस्बैंड की आय बढ़ती जाती है। तो हम एक एक करके पहनते हैं ताकि ये मेरा ज़्यादा चले और ये चूड़ी हमारी दो से तीन महीने चार महीने आराम से चल जाती है एक चूड़ी, क्योंकि बहुत संभाल के रखते हैं, क्योंकि एक ही दर्जन ये चूड़ियाँ मिलती हैं।
और अभी तक मैंने पूछा भी नहीं कि मम्मी और इसमें ऐड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो हम बहुत से लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि आप सिंदूर कैसे लगाती हैं, आपका सिंदूर झड़ता नहीं है। गर्मियाँ आ गई हैं तो गर्मियों में सिंदूर झड़ता ही है, सबको पता है, या फिर सिंदूर बह जाता है। तो हम सबसे पहले अपने मांग को अच्छे से क्लियर कर लेंगे। ये देखिए मैंने कर रखा है। अब आप ये मिडिल वाली फिंगर लेंगे, जिससे आप भगवान को करते हैं। ऐसे आप ऐसे करके लगाते जाइए। मैं तो ज़्यादा ऐसे यूज करती हूँ। अगर आपको ऐसे में अनकंफर्ट लगता है तो आप एक सीख ले लीजिए, उसमें ऐसे भर लीजिए और आप ऐसे लगा लीजिए। अगर आपको पतला लगाना है तो, अगर आपको उससे भी नहीं तो ये मैंने ले रखा है सिंदूर लिक्विड वाला, आप इसको लिक्विड वाले सिंदूर को ऐसे निकाल लेंगे। उसके बाद फिर इस वाले सिंदूर में ऐसे कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, अगर नाक पे आपका सिंदूर गिरता है तो बहुत ही शुभ माना जाता है। आप इससे परेशान ना हो कि मेरे नोज पे रोज़ सिंदूर गिरता ही गिरता है। तो अगर आप चाहते हो कि मेरा सिंदूर गर्मियों में बहे ना, तो आपको क्या करना है, पोंछ लें हल्का सा। अगर आप चाहते हो सिंदूर बड़ा गर्मियों में बहे ना, तो आपको क्या करना है, लिक्विड वाला सिंदूर लेना है और थोड़ा सा अपने टिप पे, माथे पे लगाना है, तो आपका सिंदूर बहेगा नहीं, बिल्कुल नहीं बहेगा। अब आपको जो भी हेयर स्टाइल करनी है आप वो हेयर स्टाइल कर सकते हो। ये देखिए, हमारे यहाँ सिंदूर तो बहुत ही शुभ माना गया है, तो हम डेली सिंदूर लगाते हैं और जिसको जो समझना है वो समझो। कुछ लोग कह रहे थे कि सिंदूर लगाने से बाल झड़ता है, तो हम कुछ लोग कह रहे थे फ्रेंड्स कि सिंदूर लगाने से बाल झड़ता है, तो हम क्लियर कर दें कि सिंदूर लगाने से बाल नहीं झड़ता है। सिंदूर तो आपका सुहाग की निशानी होती है, उसको आपको ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आप सिंदूर नहीं लगाओगे तो आपका फेस कुछ अजीब सा लगेगा या फिर बहुत ही बेकार लगता है। तो सिंदूर लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप बिंदी लगाओ या ना लगाओ, वो चल जाता है, लेकिन सिंदूर लगाना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और सिंदूर लगाने के मेथड यही है, आप कभी भी अपने बालों में, आप कभी भी नहा के आओ तो आप तुरंत सिंदूर लगाओ। सिंदूर ही बहुत ही शुभ और अच्छा। सो फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। बहुत सारा प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।